हेलो दोस्तों, welcome and welcome back to my channel. I hope you are doing good and very positive. दोस्तों, आज मैं आपके साथ जिस ग्रे हेयर की रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ, ये प्रीमेच्योर ग्रे हेयर के लिए भी वर्क करती है और आपकी उम्र 90 साल हो या फिर आपकी उम्र 20 साल हो, किसी भी उम्र के हैं, किसी भी वर्ग के हैं, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको लोहे की कढ़ाई लेनी है और इसमें सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट है वो है यहाँ पे काला कत्था। अगर काला कत्था नहीं मिलता है तो आप ब्राउन कत्था का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पाउडर के रूप में अगर ले रहे हैं तो एक चम्मच लेंगे और अगर रॉ ले रहे हैं तो इस तरीके से आप लेंगे। काला कत्था बालों को डीपली ब्लैक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे लेना है किंग ऑफ हर्ब्स यानी कि भृंगराज पाउडर, जिसे कि डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं। भृंगराज का इस्तेमाल आपको ऑयल के रूप में, पाउडर के रूप में, रॉ रूप में ज़रूर करते रहना चाहिए अपने बालों में। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है क्योंकि बालों को हेल्दी करती है, स्ट्रॉन्ग बनाती है, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करती है और सफ़ेद बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाने में हेल्प करती है। थर्ड नंबर पे दोस्तों आपको यहाँ पे ऐड करना है कलौंजी पाउडर। कलौंजी जिसे कि ब्लैक सीड भी कहते हैं और मंगरेल के नाम से भी इसे जानते हैं। इसे आपको नॉर्मली रॉ लेकर के यानी कि कच्ची कलौंजी को लेकर के मिक्सी में पीस लेंगे, हल्का दरदरा पीसेंगे, इस तरीके से पाउडर फॉर्म में बन जाएगा। स्ट्रेन भी कर लें क्योंकि आपको बालों में से अप्लाई करना है। कलौंजी बैल्डनेस की समस्या है यानी कि गंजेपन की समस्या है, हेयर ग्रोथ में प्रॉब्लम है या फिर हेयर फॉल हो रहा है, उसके लिए फ़ायदेमंद है और साथ ही साथ बालों को काला करने में तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके बाद आपको लेना है नींबू का पाउडर, लेमन जो सिट्रस फ्रूट है उसका पाउडर आपको लेना है। अगर आपके पास लेमन पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह पे स्किप करके आंवला पाउडर भी ले सकते हैं या आप आलू का पाउडर भी ले सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं इसे प्रिपेयर करना, कैसे बनाना है। तो देखिए सबसे पहले पूरी चीज़ों को हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे काले कत्थे को मैंने अच्छे से कूट करके इसका पाउडर बना के एक चम्मच डाल दिया और एक से डेढ़ चम्मच ही मैंने यहाँ पे कलौंजी पाउडर डाल दिया। एंड इसके बाद मैंने इसमें भृंगराज पाउडर डाल दिया है एक चम्मच और एक चम्मच ही आपको यहाँ पे नींबू का पाउडर भी डालना है, तो वो भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो देखिए अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं और एज अ सॉल्यूशन के तौर पे चूँकि मैं आपको बता रही हूँ तो मैंने यहाँ पे एक एक चम्मच का इस्तेमाल किया है। यानी अच्छे से आपको रोस्ट करना है, ड्राई रोस्ट, ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाए और ये बढ़िया तरीके से पूरी तरीके से अपने कलर को चेंज कर दे। तो कंटिन्यूस आपको मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से ड्राई रोस्ट करना है और कलर को चेंज होने देना है, आपस में सारी चीज़ें मिक्स हो जाएं। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको गैस के फ्लेम को एकदम सिम पे कर देना है, लो कर देना है। और अभी देख सकते हैं कितना ज़्यादा कलर चेंज हो गया है, अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तब इस स्टेज पे आपको इसमें ऐड करना है पानी। तो अगेन से बता रही हूँ, कुछ चीज़ें इसमें ऐसी हैं जो कि पानी को ज़्यादा सोक करती हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे जो क्वांटिटी है वो कम ले रखी है, इसलिए सिर्फ एक ग्लास मैंने पानी यहाँ पे ऐड किया। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हैं तो आप दो ग्लास या डेढ़ ग्लास भी पानी ऐड कर सकते हैं। तो अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग आप इसे बना सकते हैं। एक गिलास पानी लेने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, अगेन से पानी के साथ इसे अच्छे से बॉयल करना है और एक, एक थिक कंसिस्टेंसी में, यानी थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए पैक, उस कंसिस्टेंसी में इसे लेके आना है और कंटिन्यूअस बॉयल करते रहना है धीमी आंच पे। जब आप इसे कंटिन्यूअस बॉयल करेंगे तो ये एक थिक कंसिस्टेंसी में हो जाएगा और बढ़िया तरीके से पैक बन के रेडी हो जाएगा, बिल्कुल इस तरीके से। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी थिक हो गई है और पैक भी हमारे यहाँ पे कम हो गया है। बस गैस के फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ना है। एंड इसके बाद आपको इसे अपने स्कैल्प में, जड़ में, बालों में अच्छे से लगाना है। एक से डेढ़ घंटे तक लगा के छोड़ें एंड वॉश कर लें। इवनिंग में, रात में सोने से पहले सरसों के तेल या फिर नारियल के तेल से अपने बालों की मसाज करें और नेक्स्ट मॉर्निंग किसी भी हर्बल या फिर माइल्ड शैम्पू से अपने हेयर को वॉश कर लें। हफ्ते में दो बार आपको इस रेमेडी का इस्तेमाल करना है। बच्चे से लेकर बड़े कोई भी इसका इस्तेमाल कर सकता है क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल है और इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है स्कैल्प के लिए, बालों के लिए, ओवरऑल बालों की हर समस्या को दूर करने के लिए। I hope दोस्तों आज की ये रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ रेमेडी को लाइक एंड वीडियो को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चलिए दोस्तों फिर से मिलते हैं एक अनदर न्यू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।